आज हम बताने वाले हैं कि बिना यीस्ट, बिना ओवन के आप घर पर पिज़्ज़ा का बेस कैसे तैयार कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। हेलो दोस्तों, मैं हूँ उमा रावत और आप देख रहे हैं foodzlife. अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा इसे अपने दोस्तों के साथ। परफेक्ट पिज़्ज़ा बेस बनाने के लिए सबसे पहले हम पिज़्ज़ा का डो तैयार करेंगे। एक बड़े बोल में आधा कप दही ऐड करेंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच नमक ऐड कर लेंगे। और अब हम एक चौथाई छोटा चम्मच चीनी ऐड करेंगे। चीनी से पिज़्ज़ा के डो में फर्मेंट होने में हेल्प मिलेगी, तो चीनी ऐड करना बहुत ज़रूरी है। आधी छोटी चम्मच खाने का मीठा सोडा ऐड करेंगे, इसे हम बेकिंग सोडा भी बोलते हैं। और आधी छोटी चम्मच ही हम बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। बेकिंग पाउडर जो केक में इस्तेमाल होता है। तो हम यहाँ पर baking soda and baking powder दोनों इक्वल क्वांटिटी में ऐड करेंगे। और अब हम यहाँ पर कुछ हर्ब्स ऐड कर लेंगे। मेरे पास ओरिगेनो पड़ा था, हम ये ऐड कर रहे हैं। आप बेसिल लीफ एंड ऑल जो भी आपके पास है वो ऐड कर सकते हैं। डेढ़ बड़े चम्मच ऑलिव ऑयल ऐड करेंगे। ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप कोई भी वेजिटेबल ऑयल ऐड कर सकते हैं, रिफाइंड ऑयल। और अब हम इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और अब हम इसमें ऑल पर्पस फ्लोर यानी कि मैदा ऐड करेंगे, जिसे हम प्लेन फ्लोर भी बोलते हैं। आप ये डो गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं अगर हेल्दी खाना चाहते हैं। अब इसे हम हल्के हाथों से गूंथते हुए एक डो का शेप दे देंगे। गाइज़, ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है और इस टाइम लॉकडाउन चल रहा है और हो सकता है काफ़ी लोगों के पास यीस्ट नहीं है। अगर आपको यीस्ट के साथ चाहिए pizza dough या फिर पिज़्ज़ा की रेसिपी तो हमारे चैनल पे अवेलेबल है। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिएगा, वहाँ पे लिंक है। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमें कमेंट कीजिए, हम आपको लिंक प्रोवाइड कर देंगे। यीस्ट के साथ हमने बिना ओवन के पिज़्ज़ा बनाकर दिखाया है आपको, पूरा वीडियो है। और गाइज़, हमारा बातों ही बातों में ये डो भी रेडी हो गया है। अब हम इसे क्लिंग रैप से कवर करेंगे और इसे रेस्ट देंगे लगभग थर्टी मिनट्स का। अगर आप ज़्यादा देर के लिए रखना चाहते हैं तो और अच्छी बात है। आटे को रेस्ट करते हुए थर्टी मिनट्स हो चुके हैं लगभग। और अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे और इसे प्री हीट करेंगे। तो इसके अंदर हमने थोड़ा सा नमक ऐड कर लिया है एक कप के करीब और एक वायर रैक रख देंगे ताकि हाइट मिल सके बर्तन को, और ढक देंगे। और मीडियम टू लो फ्लेम में इसे पाँच मिनट के लिए गर्म करेंगे। इधर हम देख लेते हैं कि हम पिज़्ज़ा बेक कैसे करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक मामूली सा ढक्कन ले लिया है, एक बॉक्स का, स्टील का है ये। आपके पास अगर केक बेक करने का मोल्ड है या फिर आपके पास कोई प्लेट है, कोई भी नॉर्मल प्लेट, वो ले सकते हैं घर में यूज़ होने वाली। तो इस तरीके से हमने एक बटर पेपर चिपका लिया है, इसके ऊपर रख दिया है ताकि हमारा पिज़्ज़ा बेस आसानी से डीमोल्ड हो सके। अगर नहीं है तो आप इस पर थोड़ा ऑयल लगाएं, थोड़ा सा आटा डस्ट कर दीजिए, एक्सेस आटा झाड़ दीजिए चारों तरफ फैलाने के बाद वापस निकाल दीजिए एंड देन ये तैयार है। इधर हमारा आटा भी 30 मिनट से ज़्यादा रेस्ट कर चुका है। इसे आप कम से कम 10 मिनट के लिए भी रेस्ट पे रख सकते हैं और इंस्टेंट बना सकते हैं। तो इसे थोड़ा सा पंच करेंगे और वापस से मसल लेंगे और अब हम इसे दो भागों में डिवाइड करेंगे। ये देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट है ये आटा। तो एक कप आटे में आधा कप दही परफेक्ट है और इसमें पानी की आवश्यकता भी बिल्कुल नहीं है। तो अब हम इसे दो भागों में डिवाइड कर लेंगे और इसके हम दो पिज़्ज़ा बनाकर तैयार करेंगे मीडियम साइज़ के। आप इसका एक बड़ा पिज़्ज़ा भी बना सकते हैं। तो हम इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसे एक बॉल का शेप देंगे।
सेम ऐसे ही हम दूसरा भी तैयार कर लेंगे। और आप चाहे तो इन दोनों बॉल्स को थोड़ी देर रेस्ट पे रख सकते हैं दस मिनट के लिए, बट हम इसे तुरंत बना रहे हैं। दूसरे को ढक देंगे और इसे हम रोल करेंगे। रोल करने के लिए हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएँगे। आटा यानी कि मैदा। मैदे में डस्ट कर लेंगे इसे और इसे बेल कर रेडी करेंगे। तो इसे थोड़ा सा थिक बेलेंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। रोलिंग पिन ले लेंगे और इसे हल्के हाथों से बड़ा करेंगे। हमारा पिज़्ज़ा बेस बेल कर तैयार है और अब हम इसकी थिकनेस दिखा देते हैं आपको। इतना मोटा रखना है इसे, पतला नहीं करना है। और अब हम इसे शिफ्ट कर लेंगे बेकिंग ट्रे में, जिसमें हमें बेक करना है। और उसके बाद हम इसे प्रिक करेंगे। प्रिक यानी कि इस पर हम छेद करेंगे किसी कांटे की सहायता से और इसे थोड़ा सा हम इवन कर देंगे। और अब ये रेडी है तो हम एक फोक ले लेंगे और इसे हम प्रिक करेंगे। चूँकि अगर हम इसे सेकते हैं नॉर्मल तरीके से तो ये रोटी या पराठों की तरह फूल जाएगा। अगर हम इसे ब्रेक कर देंगे तो ये फूलेगा नहीं और हमारा परफेक्ट पिज़्ज़ा बनकर तैयार होगा। इधर हमारी कढ़ाई भी प्री हीट हो चुकी है और इसे हम सावधानी से रखेंगे अंदर। और हमने बड़े बर्नर पे रखा हुआ है, गैस के बड़े वाले बर्नर पे। गैस की आंच को कम कर देंगे और इसे पाँच से सात मिनट तक बेक करेंगे। सात मिनट बाद हमारा पिज़्ज़ा परफेक्ट बेक होकर रेडी हो गया है। ये देखिए, ये फूल चुका है और इसे हम अब बाहर निकालेंगे और हल्का सा ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसे बाहर निकालेंगे, अदरवाइज़ ये टूट सकता है। दूसरे पिज़्ज़े को हमने ढक कर रखा था बेलने के बाद और इसे भी हम बेक कर लेंगे सेम तरीके से। पाँच से सात मिनट के अंदर अंदर ये बेक हो जाता है, ये देखिए। और अब हम इसे बाहर निकालेंगे लगभग दस मिनट के बाद। ये अच्छे से फूल चुका है। बेक होने के बाद इसकी ये पहचान है कि ये थोड़ा सा फूलेगा और ये परफेक्टली बेक हुआ है, ये देखिए। तो गाइज़ ये रेडी है, आप इसे तुरंत बनाकर खा सकते हैं। पिज़्ज़ा सॉस लगाइए और थोड़ी सी टॉपिंग्स और थोड़े से मोज़रेला चीज़ के साथ इसे बेक कीजिए और इसे सर्व कीजिए गर्मा गर्म। तो गाइज़ हमारा ये पिज़्ज़ा आप क्लोजली देख सकते हैं, ये कितना ज़्यादा फूल गया है और बहुत ही अच्छा बेक हुआ है और एकदम वाइट है, जैसे कि हम माइक्रोवेव या ओवन में करते हैं। और आप इसे बता नहीं सकता कोई भी कि आपने इसे कढ़ाई में बेक किया है। ये इतना इजी है, दस मिनट के अंदर अंदर ये बनकर तैयार हो गया है। इसे आप प्रेशर कुकर या किसी भी भगोने में भी बेक कर सकते हैं और ओवन में 180 डिग्री पे प्री हीट कीजिए और 15 से 20 मिनट बेक कीजिए। तो गाइज लॉकडाउन चल रहा है, इसके बावजूद भी आप पिज़्ज़ा घर पर बनाकर बच्चों को या फिर खुद एंजॉय कर सकते हैं, बच्चों को सर्व कर सकते हैं। इसे अगर आप स्टोर करना चाहते हैं तीन से चार दिनों तक तो कीजिए। इसके बीच में बटर पेपर या को, कोई भी साधारण पेपर लगाइए और क्लिंग रैप या फिर किसी भी पॉली बैग से इसे कवर कीजिए एंड देन इसे फ्रिज में स्टोर कीजिए। और गाइज़ अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलेंगे किसी ऐसे ही नए वीडियो के साथ। Till then bye and take care. Thank you for watching.